नमस्कार दोस्तों, Art Visual art में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं डेफिनेशंस के बारे में। डेफिनेशंस यानी कि सिक्स क्लास में बिंदु रेखाएं और कोण की जो परिभाषाएं हैं उसी विषय के ऊपर आज हम विस्तार से चर्चा करेंगे। तो आइए देख लेते हैं इन परिभाषाओं को। सबसे पहले इन परिभाषाओं में है बिंदु। बिंदु की जो परिभाषा है कि बिंदु किसी स्थान को प्रकट करता है जिसकी लंबाई, चौड़ाई और मोटाई नहीं होती। कहने का मतलब ये है कि जो बिंदु है वो कोई एक पर्टिकुलर स्पेस को पॉइंट आउट करता है, यानी कि पर्टिकुलर स्पेस के बारे में हमें बताता है। इसकी ना लंबाई होती है और ना ही इसकी चौड़ाई होती है, ना लंबाई ना चौड़ाई और ना ही मोटाई होती है, जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं। नेक्स्ट जो डेफिनेशन है वो है सरल रेखा। दो बिंदुओं के मध्य दूरी को रेखा कहते हैं, यानी कि सरल रेखा कहते हैं, और इसकी केवल लंबाई ही होती है, तो उसको हम सरल रेखा कह सकते हैं। नेक्स्ट है रचना की रेखा। जो रेखा रचना यानी कि क्रिया को प्रकट करती है उसको रचना की रेखा कहते हैं, और यह रेखा बिंदुदार होती है। बिंदुदार भी बोल सकते हैं इसको, या फिर हम दानेदार भी बोल सकते हैं, तो उसको हम बोलते हैं रचना की रेखा। नेक्स्ट है दी हुई रेखा। जो रेखा प्रश्न में दी जाती है उनको दी हुई रेखा कहते हैं। जैसे कि आपका जो भी ज्योमेट्रिकल जो भी क्वेश्चन होगा तो उसमें जो रेखा आपको दी जाएगी तो उसको हम दी रेखा होती है। और ये रेखा कैसी होती है, ये हल्की ये हल्की रेखा होती है, मतलब इसको हम हल्की लाइन के माध्यम से भी हम उसको देख सकते हैं या समझ सकते हैं। तो नेक्स्ट डेफिनेशन है उत्तर की रेखा। जैसे हमने इससे पहले पढ़ा दी हुई रेखा जो प्रश्न की रेखा थी हमारी, और अब हम नेक्स्ट पढ़ने वाले हैं उत्तर की रेखा। और प्रश्न की रेखा जो हल्की थी और जो उत्तर की रेखा है ये जो है वो काफ़ी मोटी होती है, यानी कि ज्योमेट्रिक ज्योमेट्रिक कला में मोटी रेखा से उत्तर प्रकट करते हैं। यह सभी रेखाओं से मोटी होती है, तो जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं। नेक्स्ट डेफिनेशन है वक्र रेखा। वक्र रेखा जो रेखा सीधी ना हो, यानी कि जो टेढ़ी मेढ़ी रेखा हो उसी को हम क्या कहते हैं, वक्र रेखा कहते हैं, जैसा कि पिक्चर में दिखाया भी गया है। नेक्स्ट है सेवन्थ नंबर पे जंजीर रेखा। जंजीर रेखा उस रेखा को कहते हैं जो रेखा कुछ दूरी और रुकावट प्रकट करे उसको जंजीरदार रेखा कहते हैं। मतलब कोई एक थोड़ा सा वो चलेगी फिर रुकावट पैदा करेगी, यानी कि डैश डॉट डैश डॉट, तो उसी को हम क्या कहेंगे, जंजीर रेखा, जैसा कि पिक्चर के माध्यम से आपको दिखाया भी गया है और आप इस पिक्चर के थ्रू इस इन डेफिनेशनों को अच्छे से समझ सकते हैं। नेक्स्ट है हमारी एट्थ डेफिनेशंस खड़ी रेखा। और इसकी जो परिभाषा है कि जो रेखाएं सीधी खड़ी हो उसे खड़ी रेखा कहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है आधार रेखा।
जो रेखाएं भूमि के समानांतर हो उनको आधार रेखा कहते हैं, या जो एकदम से मतलब आधार रेखा मतलब बेस लाइन, जिसपे हम आधार या कोई भी angles कुछ भी चीज़ हम किसी भी चीज़ का निर्माण करेंगे तो वो आधार रेखा पे किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा तिरछी रेखाएं। जो रेखाएं सीधी खड़ी ना हो अथवा लेटी हुई या तिरछी हो उसको तिरछी रेखा कहते हैं, जैसा कि पिक्चर में दिखाया भी गया है। नेक्स्ट है समानांतर रेखाएं। समानांतर रेखाएं वे रेखा होती है जो रेखाएं आपस में समान दूरी और समानांतर बढ़ाने पर कहीं भी आपस में ना मिले उसको हम बोलते हैं समानांतर रेखाएं, जैसा कि पिक्चर में आप देख सकते हैं। ये जो रेखाएं होती है इनको आप चाहे जितना भी बढ़ाएं आगे पीछे, ये बिल्कुल एक दूसरे के समानांतर होती है और जब इनको हम जितने भी इनको लंबा खींचे हैं या जितना आगे पीछे से उधर बढ़ाएं तो ये कहीं पे भी जो है आपस में एक दूसरे को नहीं करती, मतलब ये कहीं पे भी आपस में नहीं मिलती, तो इन्हीं को बोलते हैं समांतर रेखाएं। नेक्स्ट है असमानांतर रेखाएं, यानी कि जो जो रेखाएं आपस में या अलग-अलग बढ़ाने से आपस में कुछ दूरी पर मिल जाए और विपरीत दिशा में बढ़ाने पर फासला बढ़ता जाए तो उनको कहते हैं असमांतर रेखाएं। नेक्स्ट है कोण। कोण दो रेखाओं को एक बिंदु पर मिलाने से कोण बनता है। मतलब अगर हम दो रेखाओं को आपस में मिला दें किसी एक बिंदु पे, तो जो उस बिंदु पे जो कोण बनता है, मतलब जो भी एंगल बनता है उसको हम क्या कहते हैं, कोण कहते हैं, जैसा कि पिक्चर में आप देख सकते हैं। नेक्स्ट डेफिनेशन है न्यून कोण। जो कोण 90 डिग्री से कम हो उसे को न्यून कोण कहते हैं। 90 डिग्री से कम वाले जितने भी कोण बनेंगे उन्हीं को हम जो है न्यून कोण की संज्ञा देंगे, यानी कि न्यून कोण उन कोणों को कहा जाता है। नेक्स्ट डेफिनेशन है समकोण। जब एक रेखा दूसरी रेखा पर सीधी खड़ी हो और 90 डिग्री का कोण बनाए उसको समकोण कहते हैं। या अगर सिंपल शब्दों में बोलूँ तो जो भी 90 डिग्री का जो कोण होता है उसी को हम जो है समकोण भी बोलते हैं। वो एकदम से बिल्कुल स्ट्रेट एक लंब की तरह, एक सीधी रेखा की तरह जो है एक बेस लाइन पे खड़ा होगा, तो उसको हम बोलते हैं समकोण। नेक्स्ट डेफिनेशन है अधिक कोण। 90 डिग्री से अधिक और 180 से कम कोण को अधिक कोण कहते हैं। जो कोण 90 से ज़्यादा हो और 180 से कम हो तो उसी को हम बोलते हैं अधिक कोण। उसके बाद लास्ट जो है आज की वीडियो का हमारा हमारी जो डेफिनेशन है वो है ऋजु कोण। ऋजु कोण यानी कि 180 के कोण को ऋजु कोण कहते हैं, या एक सरल रेखा भी ऋजु कोण कहलाती है। सरल रेखा कैसे? क्योंकि अगर हम एक रेखा पे अगर हम angles देखते हैं डी के द्वारा, डी यानी कि प्रोटेक्टर के द्वारा अगर हम एंगल को देखते हैं तो पूरा का पूरा जीरो डिग्री से शुरू होकर 180 डिग्री तक के पूरी की पूरा जो है वो एक रेखा पे हमारे बनता है, यानी कि उससे एक रेखा बनती है, सरल रेखा बनती है। तो उसी को हम क्या कहते हैं, ऋजु कोण कहते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी सिक्स क्लास की परिभाषाएं। आई होप आप सभी को।
समझ भी आ गई होगी। तो आइए हम इसी के बेस पे हम आगे नेक्स्ट angles के क्वेश्चन करेंगे और उन वीडियो को भी आपने ध्यान से देखना है। तो आइए अब हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।